हां जी क्या हाल चल कुलफी और आइसक्रीम तो हम अपनी रोज मर्रे की जिंदगी में खाते ही हैं बट क्या कभी आपने अफगानिस्तान की आइसक्रीम खाई है नहीं ना तो चलिए आज आपको दिखाई जाए अफगानिस्तान की सबसे फेमस शीरियाक आइसक्रीम वो भी दिल्ली में तो उसके लिए हम आगया हैं लाजपत नगर 2 में काभूर रेस्टोरेंट के भार एक स्टॉल पे जहां पर ये 65-year-old अंकल जी 30 साल से ये शीरियाक आइसक्रीम बेच रहे हैं 26 साल इनों ने अफगानिस्तान में बेचा और 4 साल से इंडिया में बेच रहे हैं अब मैं आपको शीरियाक आइसक्रीम के बारे में बताता हूँ जैसे हां इंडिया में हम काड़ के रबड़ी बनाते है वैसे ही आप समझ लोगो रबड़ी वाली फॉम में आ जाता है आप देख सकते हो दूर डाला जाता है ये फ्रिज में जी हां ये कोल्ड स्टोरेज वाला फ्रिज हो गया और उसके बाद वो जमना शार्ट हो जाता है और फिर अंकल जी पूरे मिक्षर को एक तरह से खुरोत कर नीचे ही खठा कर लेते हैं और फिर उसके बाद दुबारा से उस मिक्षर को चारो कोनों पे लगाये जाता है जैसे आपके सामने लग रहा है फिर उसके बाद थोड़ी देर फिर ठंडा करेंगे और उसके बाद ये आईस क्रीम अब प्रिपेर है अब इसे निकाला जाएगा आप देख सकते हो आपके सामने निकाल रहे हैं तो जब मैंने ये प्रोसेस देखा ना मुझे समझ आगया कि ये बड़ा महनती काम है तो जल्दी से कॉमेंट करके बताओ आप कि आपने ये आईस क्रीम कभी खाई है या नहीं खाई येस और नो में और अगर नहीं खाई ना तो जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दो और और अंकल जी ने जो दोनों आईस क्रीम बनी हुई थी क्योंकि दोनों इलाइची वादी आईस क्रीम है उन दोनों को मिक्स कर लिया है अब इसके बाद आगे हमारा गिलास लगने वाला है आईस क्रीम का और उसमें भी एक अलग चीज है मैं आपको दिखाऊंगा वो आप आगे वीडियो में देखना बागी आप देख सकते हो आईस क्रीम पूरी त्यार हो गई है अब लगेगा हमारा मस्त गिलास शीरियक आईस क्रीम का सीधा अफगानिस्तान से नहीं दिल्ली से तो इसमें जाते हैं तीन स्कूप जी हाँ दो स्कूप जा चुके हैं अब एक औ पानिस्तान वाली तो इसका नाम होता है काईमाक यह जाएगा और उसके बाद जाएंगे ड्राइफ रूट जी हां बदाम जाएंगे पूरे चूरे करे हुए वह आप देख सकते हो आपके सामने है और उसके बाद यह मस्त आईस क्रीम त्यार हो जाती है और जब हमने इसको टेशाब